लगा रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस के प्रभारी rajeev shukla जी। राजीव जी, जिस तरीके से प्रचार चल रहा है, प्रधानमंत्री मोदी का कहना है अगर कहीं कांग्रेस की सरकार बन गई तो दिल्ली में बैठकर विकास नहीं कर पाएंगे हिमाचल प्रदेश का, क्योंकि कांग्रेस पार्टी विकास में रोड़े अटकाती है।
क्या छत्तीसगढ़ में विकास नहीं हो रहा? एक रुपए का कर्ज नहीं छत्तीसगढ़ में, वहाँ कांग्रेस की सरकार है। और यहाँ हिमाचल प्रदेश पे सत्तर हजार करोड़ का कर्ज है और फिर कर्ज के लिए चार हजार करोड़ कर्ज और मांग रही है। तो ये तो मॉडल ही बेकार है। उससे अच्छा तो वो है कि जहाँ दूसरी पार्टियों की सरकार है वहाँ विकास खूब हो रहा है। आप देख लीजिए।
तो डबल इंजन की बात करते हैं ना।
नहीं, डबल इंजन तो फेल हो चुका है ना, बिना तेल का डबल इंजन थोड़ा चलता। या इनके इंजन ऐसे हैं कि एक इधर खींच रहा है, एक इधर खींच रहा, कहाँ काम हो? सत्तर हजार करोड़ का कर्ज डबल इंजन की सरकार में हो गया। एक वादा दो हज़ार सत्रह के घोषणा पत्र में पूरा नहीं कर पाए। एक वादा, पाँच हजार किलोमीटर की सड़कें बनाएंगे, हाईवे बने बने।
आपके मुख्यमंत्री
हमीरपुर तक जो है चंबा तक रेल ले जाएंगे, गई।
आपके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल है, उनका कहना है प्रधानमंत्री का यह बयान जनता को धमकाने वाला है।
देखिए, निश्चित रूप से मतलब इस तरह के बयान नहीं आने चाहिए कि दूसरी किसी की सरकार नहीं, मेरी सरकार बनाओ और किसी को मौके मत दो, सब जगह मुझे ही राज दे दो, हमें ही राज करने दो, बाकी सबको घर में बैठाओ। ऐसा जनता कभी करती नहीं।
लेकिन कहा जा रहा है भाजपा की ओर से कि कांग्रेस का सीएम के,
भाई पाँच साल डबल इंजन की सरकार थी तो जनता फिर यहाँ नाराज क्यों है हिमाचल की? अगर डबल इंजन की सरकार कोई काम कर रही थी तो नाराज क्यों? क्यों आक्रोश है लोगों में? क्यों महंगाई है?
तो आप कह रहे हैं,
क्यों बेरोजगारी इतनी भयानक है? क्यों यहाँ विकास के काम नहीं हुए? क्यों जो उन्होंने कहा था गांव-गांव तक, सत्रह के मैनिफेस्टो में भी है कि दो हज़ार सत्रह में गांव-गांव को सड़कों से जोड़ देंगे, अब फिर डाल दिया बाईस में वही बात डाल दी।
लेकिन वो कह रहे हैं कि कांग्रेस का मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है, हमारे पास तो सीएम का चेहरा है।
उनके पास दो हज़ार सत्रह में उत्तर प्रदेश में कौन चेहरा था? योगी आदित्यनाथ चेहरा थे क्या? गुजरात में कौन चेहरा जहां चुनाव लड़ने जा रहे हैं, बता रहे हैं? हर समय तो कान पकड़ के मुख्यमंत्री हटा देते हैं। गुजरात में हर तीन महीने पे नया मुख्यमंत्री आ जाता, तो कौन से चेहरा बता रहे हो? हमारे यहाँ तो इतना बड़ा सामूहिक नेतृत्व है कि उनमें से एक से एक काबिल लोग हैं जिनको सब अनुभव है, मंत्री रहे हैं, ऐसी सरकार चलाएंगे कि लोग दांत तले उंगली दबा के रह जाएंगे, देखेंगे कि क्या सरकार चल रही। और कांग्रेस की एक छवि है कि जो कहती वो करती है, हम झूठी घोषणाएं नहीं करते। इनकी PhD और डॉक्टर जिसमें कि झूठी घोषणा करो बाद में लागू मत करो।
एक उनका एक
BJP का यह है कि कहो करो मत।
एक उनका एक और तोहमत है या तंज है कह लीजिए कि कांग्रेस पार्टी को और राहुल गांधी को पता है कि कांग्रेस चुनाव हार रही है, इसलिए राहुल गांधी प्रचार कर रहे हैं, हिमाचल में नहीं आए, सिर्फ प्रियंका गांधी कर रही है।
राहुल गांधी घर में बैठे सो तो नहीं रहे। राहुल गांधी तो भारत जोड़ो यात्रा के एक बहुत बड़े मिशन पे है, जो पूरे देश में जिसका असर जा रहा है और हिमाचल में भी उसका असर है। और प्रियंका गांधी यहाँ पे कंपेन कर रही हैं, तो प्रियंका गांधी नहीं हुई, मल्लिकार्जुन खड़गे का कोई ये नहीं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष यहाँ पे प्रियंका गांधी यहाँ पे कंपेन कर रही हैं, जितने बाकी बड़े बड़े भूपेश बघेल जी कंपेन कर रहे हैं, अशोक गहलोत कंप्लेन कर कंपेन कर रहे हैं, सचिन पायलट कंपेन कर रहे हैं, कितने जितने हमारे नेता सारे कंपेन कर रहे हैं, उनको ये दर्द क्यों है? तुम क्यों परेशान हो भैया?
तुम्हें क्या प्रॉब्लम? हमारे जो है वो सब तो कर ही रहे हैं। हमारा नेता जो है वो हजारों किलोमीटर की यात्रा पे भारत देश को जोड़ रहा है, जो आप तोड़ने की कोशिश करते हो।
सर आखिरी सवाल, आ, कितनी सीटें उम्मीद कर रहे हैं आप आपके हिसाब?
देखिए, मैं बराबर कहता हूँ दो तिहाई बहुमत से कम नहीं आएगा, आप देख लेना।
और नड्डा साहब यहीं से आते हैं, उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी में कुछ बदला नहीं है, गांधी परिवार के हाथ में ही कमान है, खड़गे साहब भले ही अध्यक्ष बन गए।
देखो ऐसा है ना, हमने तो, आप तो जानते हो, आप तो इतने अनुभवी पत्रकार हो, खड़गे साहब का चुनाव हुआ, आपने देखा पूरे देश में वोटर लिस्ट, एक निष्पक्ष चुनाव हुआ, प्रक्रिया हुई।
ये हिमाचल से आते हो।
नड्डा जी का तो कोई चुनाव हुआ किसी को पता ही नहीं चला। तो लोकतांत्रिक प्रक्रिया कांग्रेस में है या भाजपा में? अब नड्डा जी हमारे मित्र, भले आदमी, सज्जन आदमी, करें क्या, इन दोनों लोगों ने उनको ऊपर डाल दिया सारा चुनाव, तो रोज कुछ ना कुछ बयान उन्हें देना पड़ता है। सज्जन आदमी है, परेशान है, समझ रहे हैं कि हार रहे हैं, तो करें क्या, इसलिए कुछ ना कुछ बोलते रहते।